गाइस मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई जो कि मैंने Sourav Joshi और triggered insaan के ऊपर वीडियो बना दी। मैं triggered insaan और Sourav Joshi दोनों को ही सॉरी बोलना चाहती हूँ। triggered insaan प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए अपनी छोटी बहन समझ के, और Sourav Joshi आप भी अपनी दोस्त समझ के, क्योंकि मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई। उनके सभी फैंस से मैं सॉरी बोलना चाहती हूँ। Please please guys, I am really sorry.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अपनी आज की ये वीडियो मैं बना रही हूँ दो यूट्यूबर्स को सॉरी बोलने के लिए। आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किन दो क्रिएटर्स की बात कर रही हूँ। उनके नाम लेना चाहूंगी। पहले का नाम है Sourav Joshi vlogs और दूसरे का नाम है triggered insaan. तो इन दोनों यूट्यूबर्स को गाइज मैं सॉरी बोलने के लिए और इनसे माफी मांगने के लिए आई हूँ, क्योंकि कल मैंने इनके अगेंस्ट में दो वीडियोस बनाई थी और वो दो वीडियोस बनाना शायद बहुत ही ज्यादा बड़ी गलती कर दी मैंने वो दो वीडियोस बना के, और मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती, सबसे भारी मिस्टेक मैंने कर दी वो वीडियो बना के। क्योंकि जैसे ही मैंने वो दो वीडियोस बनाई, मेरे पास इनके जितने भी फैंस है Sourav Joshi के और triggered insaan के, वो सारे के सारे फैंस मेरे पास आ गए, जगह जगह पे पहुंच गए। जैसे मेरे इंस्टाग्राम पे पहुंच गए, मेरे को मेल करने लग गए, मेल में मुझे धमकियां देने लग गए कि भाई रेप थ्रेट देने लग गए, डेथ थ्रेट देने लग गए। इसके अलावा मेरे को जब मैंने अपना मैसेज रिक्वेस्ट चेक किया इंस्टाग्राम पे, तो मुझे पता चला कि एक दिन में काफी सारे मैसेज आए हुए हैं मेरे पास, और उन सारे के सारे मैसेजेस में सिर्फ गालियां लिखी हुई थी। और मुझे बोला गया था कि Payal Zone तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी है कि तुमने triggered insaan और Sourav Joshi के खिलाफ दो शब्द बोल दिए। तो मुझे पता चल गया ये मैसेजेस और ये ईमेल्स पढ़ के कि गलती मेरी ही थी, क्योंकि यार मेरी ही गलती है ना, तभी तो मुझे ये थ्रेट्स और मुझे इस तरीके की गालियां पड़ रही है। क्योंकि अगर इनकी गलती होती तो इन्हें पड़ती, बट इन्हें तो कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, सारी की सारी गलती मेरी है। सो इसलिए मैं इन दोनों से सॉरी बोलना चाहूंगी कि आप लोग बड़े लोग हैं, आप लोग गैंग बना के मेरे खिलाफ कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन मैं अकेली लड़की आके आपके खिलाफ कुछ भी नहीं बोल सकती हूँ, क्योंकि सबसे बड़ी गलती तो यही है कि ना मैं लड़की हूँ तो मैं अपने ओपिनियन नहीं रख सकती, क्योंकि पुरुष प्रधान समाज है, तो आप अपने ओपिनियन रख सकते हो, आप चार और लड़कों को लेकर आकर मेरे बारे में चार बातें बोल सकते हो, बट मैं नहीं बोल सकती, क्योंकि ये सोसाइटी मुझे अलाउ नहीं करती है, क्योंकि मैं तो लड़की हूँ ना। मुझे कमेंट्स आ रहे थे Payal Zone जाके बर्तन धो, क्या वीडियो बना रही हो, क्योंकि लड़कियों का यही काम होता है ना, बर्तन धोना और खाना बनाना, और क्या कर सकते हैं हम। हमारे घर वाले हमें क्यों पढ़ा रहे हैं इतना ज्यादा, इसीलिए पढ़ा रहे हैं ना कि हम बर्तन धो सके और खाना बना सके। मैं यूट्यूब पे आके वीडियोस क्यों बना रही हूँ इतनी ज्यादा और इतनी मेहनत क्यों कर रही हूँ, इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे कल को खाना बनाना है और बर्तन धोने हैं लोगों के घर में। मतलब यार इतनी बुरी तरीके से ये लोग बातें बोलते हैं, मैं मतलब क्या बताऊँ, इतनी ज्यादा सरकेस्टिक और गुस्से के ढंग में आई थी मैं ये वीडियो बनाने के लिए, बट मैं इतनी परेशान हूँ कि मैं क्या बोलूँ यार। मतलब इन्होंने मुझे triggered insaan और Sourav Joshi दोनों ने ही बहुत ही ज्यादा मेंटली परेशान किया हुआ है, बट इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि इन्होंने एक लड़की को परेशान किया हुआ है। इन्होंने कल मतलब मेरे को इतना ज्यादा परेशान करने के बावजूद ये अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल रहे थे, ये अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल रहे थे और इतना खुश होकर अपनी स्टोरी में दिखा रहे थे, क्योंकि इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि इनकी वजह से एक लड़की इतनी ज्यादा परेशान हो रही है और मेंटली हैरेस हो रही है, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
मुझे लोग बोल रहे हैं कि Payal Zone तुम तो रील डाल रही हो अपने इंस्टाग्राम पे और तुम तो कहती तुम बहुत परेशान हो, तुम डिप्रेशन में हो। अरे मैं हूँ डिप्रेशन में यार, लेकिन क्या मैं रील नहीं डाल सकती जब ये लोग इतनी खुश होकर स्टोरी डाल रहे हैं? तो मैं अपने आप को थोड़ा मूड चेंज करने के लिए तो मैंने रील बनाई थी, तो सारे मेरे ऊपर चढ़ गए कि तुम तो रील बना रही हो, झूठी कहेगी तुम्हें डिप्रेशन नहीं हुआ है। तो इस तरीके की बातें मुझे बोल रहे थे, मुझे बहुत ही ज्यादा गाइस बुरा लगा, मैं क्या बताऊं इनके फैंस के बारे में। लेकिन इन्होंने तो अपने फैंस होने का बहुत अच्छा फर्ज निभाया है। ऐसे ही होने चाहिए फैंस को कि सामने वाली लड़की को कुछ बोलने ही ना दे, सामने वाली लड़की का मुंह बंद करवा दे हम तरह तरह के मेल्स करके और मैसेजेस करके, क्योंकि उसको कोई हक नहीं है ना बोलने का यार। वो अगर अपने अलग ओपिनियन रखती है, वो लड़की अगर किसी यूट्यूबर को पसंद नहीं करती है तो उसे उसके खिलाफ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि वो एक लड़की है तो उसको कोई हक नहीं है। तो इन लोगों ने मुझे ये बात अच्छे से सिखा दी। तो thank you so much triggered Insaan और Sourav Joshi के फैंस जितने भी है, thank you so much. आपने जो मुझे सिखाया है कि लड़कियों को अपने विचार नहीं रखने चाहिए, ये बात मैं आगे भी पहुंचाऊंगी सोसाइटी में और अपने आसपास की लड़कियों को भी बताऊंगी कि तुम्हें बर्तन धोने चाहिए, कपड़े धोने चाहिए और खाना पकाना चाहिए, बजाय कि यूट्यूब पर वीडियो बनाने के, क्योंकि हमें कोई हक नहीं है अपने विचार रखने का। मतलब यार सीरियसली मैं इतनी ज़्यादा परेशान हो गई हूँ, मैं क्या बोलूँ क्या नहीं बोलूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आप गाइज मुझे एक बात बताइए, आप मुझे एक बात बताइए दिल से, आपको क्या लगता है जो मैं ये वीडियोस बनाती हूँ कि Sourav Joshi ने मेरा घर तुड़वा दिया, Sourav Joshi ने मेरा घर चला दिया, तो क्या मुझे ऐसा लगता होगा कि आप लोग मेरी वीडियोस पे भरोसा कर लेंगे? अरे नहीं यार, इतना दिमाग मेरे में भी है कि मेरी इन वीडियोस पे कोई भरोसा नहीं करेगा। सबको पता है कि Sourav Joshi मेरा घर कैसे तुड़वा सकते हैं, मेरा घर नहीं चला सकते Sourav Joshi, ये चीज़ सबको पता है। बट स्टिल मैं वो वीडियोस बनाती हूँ और अपने चैनल पर डालती हूँ, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इलॉजिकल वीडियोस बनाऊँ, ज़्यादा से ज़्यादा मैं ऐसी बातें करूँ जिससे लोगों को बुरा ही ना लगे। अगर Sourav Joshi मेरी वीडियो देखेंगे कि भाई उन्होंने मेरा घर तोड़ दिया, मेरा घर जला दिया, तो वो हंसी मजाक में ले लेंगे, अरे ये लड़की क्या बोलती रहती है, अरे पागल, इस तरीके से ले लेंगे। बट अगर मैं उनको रोस्ट करने बैठ जाऊँ, यहाँ पे एक्सपोज करने बैठ जाऊँ सबूत और गवाह के साथ, तो उनको बुरा लगेगा कि यार ये लड़की तो मेरे पीछे पड़ी रहती है, मेरे को रोस्ट कर रही है और एक्सपोज कर रही है। इसलिए मैं कभी किसी के ऊपर सबूत और गवाह के साथ वीडियो बनाती ही नहीं हूँ। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ इलॉजिकल वीडियोज बनाने की, सामने वाले को बुरा ना लगे, ठीक है। तो मैं हमेशा ध्यान रखती हूँ कि मेरी वीडियोज से किसी को हर्ट ना हो। और Sourav Joshi आप सच बताना, और triggered insaan आप सच बताना, अपने दिल पे हाथ रख के कि जब आपने मेरी वीडियोस देखी थी तो आपके चेहरे पे स्माइल नहीं आई थी, आपको हंसी नहीं आई थी। तो मैं आप जानबूझ के ऐसी वीडियोस बनाती हूँ और जानबूझ के मैं ऐसी बातें करती हूँ कि लोगों के चेहरे पे एक स्माइल आ जाए यार मेरी वजह से। मुझे पता है मेरी वीडियोस पे कोई भरोसा नहीं करेगा, अरे यार इसमें भरोसा करने वाली क्या बात है कि मेरा घर तुड़वा दिया, डेफिनेटली कोई ऐसा नहीं कर सकता। But still I am making this video ताकि सामने वाले को बुरा ना लगे। अगर Sourav Joshi मेरी चार वीडियो देख रहे हैं, पीयूष मेरी चार वीडियो देख रहा है, तो उन्हें बुरा ना लगे एटलीस्ट। That's why मैं वो वीडियोस बना रही हूँ। बट लोगों को लगता है कि मैं जानबूझ के उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रही हूँ। मैं कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रही किसी के ऊपर यार, मैं क्या इल्ज़ाम लगाऊंगी यार। इल्ज़ाम ये होता है कि भाई मेरी वीडियो पे कॉपीराइट डाल दिया तो मैंने वीडियो बना दी, झूठ मूठ की मैं एक्टिंग कर रही हूँ, तो वो सब इल्ज़ाम होते हैं जिसको लोग सच मान ले। बट जो मैं कर रही हूँ वो इल्ज़ाम नहीं होते। वो मैं कुछ भी वीडियो बना रही हूँ इलॉजिकल ताकि लोगों को बुरा ना लगे। बट लोग तो यार मेरी बात को समझने को तैयार ही नहीं है, तो मत समझो यार, मैं नहीं चाहती कोई मेरी बात को समझे। मैंने देखा ये जितने भी शॉर्ट्स क्रिएटर है ये लोग वीडियोस बना रहे थे कि Sourav Joshi और triggered insaan ने Payal Zone के बारे में ऐसा बोला वैसा बोला। बहुत अच्छी बात है, आपने उनके पॉइंट को कवर किया।
लेकिन जो मैंने बोला Sourav Joshi और triggered insaan के बारे में, मेरी न्यूज़ को क्यों नहीं कवर किया गया? आपने अपने जो शॉर्ट्स चैनल बना रखी है उसके नाम में लिख रखा है अपने न्यूज़, लेकिन मेरी न्यूज़ को किसी ने कवर नहीं किया, क्योंकि लड़कियां तो ऐसी बोलती रहती है ना, लड़कियों का दिमाग तो घुटनों में होता है, उनकी न्यूज़ को हम क्यों कवर करेंगे, वो तो पागल है। सो, मुझे बहुत ज़्यादा दुख लगा, मेरा दिल एकदम टूट गया कि इन्होंने मेरी न्यूज़ को कवर नहीं किया। मैं आपसे किसी तरीके का नहीं चाहती कि आप मेरे को व्यूज़ ला के दें, जितने भी शॉर्ट्स चैनल वाले हैं आपको वैसे भी कोई नहीं जानता है, तो मैं आपसे ऐसा कुछ नहीं चाहती। बस मुझे मेरा दिल दुखा कि किसी ने मेरी न्यूज़ को कवर नहीं किया। मुझे काफ़ी खुशी है कि न्यूज़ बॉय और न्यॉन मैन ने मेरी न्यूज़ को कवर किया था, तो थैंक यू. वैसे आपने अपना काम किया था तो थैंक यू तो मेरे को नहीं बोलना चाहिए, बट हाँ मुझे प्राउड है कि ये लोग अपना काम ढंग से कर रहे हैं, न्यूज़ बॉय और न्यॉन मैन। बाकी अदरवाइज जितने भी शॉर्ट चैनल है उन्होंने मेरी न्यूज़ को बिल्कुल भी कवर नहीं किया, क्योंकि इन्हें लगता है कि लड़कियां तो पागल है, बोलती रहती है, क्या ज़रूरत है कवर करने की। सो, ये वाली एक चीज़ है। सो गाइज मैं काफ़ी ज़्यादा दुखी हो गई थी, बट हाँ मुझे नहीं लगता मेरी कोई भी गलती है। मैंने हमेशा हंसी मजाक के लिए वीडियो बनाई है, लोगों के चेहरे पे स्माइल आई है, हंसी आई है मेरी वीडियोस को देख के, तो मैं क्यों सॉरी बोलूँ, मुझे तो प्राउड होना चाहिए, ठीक है। और triggered insaan आप बनाइए वीडियो, आपके वीडियो बनाने से क्या हो जाएगा, आपके सारे फैंस आ जाएंगे ना, लाखों के जो आपके फैंस है वो मेरे पास आ जाएंगे और तरह तरह के मेरे को धमकियां देने लगेंगे, मैसेजेस करने लगेंगे, गालियां देंगे, तो क्या फर्क पड़ता है। Payal Zone को तो आदत तो रखी है, Payal Zone थोड़ी डिजर्व करती है थोड़ा सा भी लव और थोड़ा सा भी रिस्पेक्ट, नहीं नहीं करती वो डिजर्व, क्योंकि वो सबको रोस्ट करती रहती है और सबके बारे में वो बोलती रहती है, तो वो कुछ डिजर्व नहीं करती है। आप डिजर्व करते हैं triggered insaan, तो अपना रिस्पेक्ट और लव अपने पास रखिए जो आपको अपनी ऑडियंस से मिल रहा है, मुझे नहीं चाहिए। सो गाइज बस मैं बहुत ज़्यादा बोल चुकी अब मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं बोलना है। मैं तो ये बातें भी नहीं बोलना चाहती थी, बट यार मैंने पता नहीं क्यों बोल दी फ्लो फ्लो में, बट यार इट्स ओके मैन। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं guys, thank you so much.
Guys end में मैं सिर्फ यही बोलूँगी कि मैं बिल्कुल भी सॉरी नहीं हूँ। आपको वीडियो देखकर पता चल गया होगा कि मैं काफ़ी ज़्यादा सरकास्टिक टोन में बोल रही थी, तो मैं सॉरी नहीं हूँ। सॉरी जिन लोगों को बोलना चाहिए उन्हें तो बोलना ही पड़ेगा मेरे से, जैसे Sourav Joshi और triggered insaan लिखित में मेरे से सॉरी मांगना चाहिए आप लोगों को जल्द से जल्द।